Hello friends, आप सभी का स्वागत है Radiology technical चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे IVP मतलब Intravenous pyelography के बारे में। दोस्तों, आज हम इस video में जानेंगे IVP ke indication, contraindication, equipment व patient को इसके लिए कैसे तैयार किया जाता है, वह IVP कैसे की जाती है। इन सब चीज़ों के बारे में आज हम इस video में जानेंगे। अगर दोस्तों अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले Radiology technical चैनल को सब्सक्राइब करें व इसके बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आइए दोस्तों, आज हम जानते हैं IVP के बारे में।
IVP या I.V.U, IVP intravenous pyelography व I.V.U intravenous urography. IVP को I.V.U के नाम से भी जाना जाता है। IVP रीनल फंक्शन टेस्ट होता है। IVP यूरिनरी सिस्टम का रेडियोग्राफिक एग्जामिनेशन होता है। यूरिनरी सिस्टम में किडनी, यूरेटर व ब्लैडर होता है। contrast media को वेन के थ्रू इंजेक्ट करके यूरिनरी सिस्टम की स्टडी की जाती है। IVP यूरिनरी सिस्टम की एनाटॉमी, फिजियोलॉजी व पैथोलॉजी देखते हैं। अब बात करते हैं IVP के इंडिकेशंस की, मतलब IVP को किस किस कंडीशन में करवाना चाहिए। फर्स्ट है यूरिनरी सिस्टम में सस्पेक्टेड कैलकुलाई या स्टोन होने पर IVP करवाना चाहिए। सेकंड है रीनल ट्यूमर या सिस्ट होने पर। थर्ड है इनलार्ज प्रोस्टेट, मतलब प्रोस्टेट की साइज बढ़ जाने पर। फोर्थ है अननोन हेमेचूरिया, मतलब यूरिन में ब्लड आने पर व प्यूरिया होने पर, मतलब यूरिन में पस सेल आने पर। फाइव है रीनल ट्रॉमा होने पर। सिक्स है ब्लैडर डायवर्टिकुला होने पर। सेवन है किडनी, यूरेटर व ब्लैडर में कोई अबनॉर्मलिटीज होने पर। एट्थ है यूटेरिक फिस्टुला व स्ट्रिक्चर्स होने पर। नाइन्थ है यूटेरिक ऑब्स्ट्रक्शन होने पर। इन सभी कंडीशन में IVP कर सकते हैं। अब कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की बात करते हैं। IVP किस किस कंडीशन में नहीं करवानी चाहिए। फर्स्ट है हाइपर सेंसिटिविटी contrast media होने पर, मतलब अति संवेदनशील contrast media होने पर। सेकंड है सस्पेक्टेड प्रेगनेंसी होने पर। थर्ड है रीनल फेलियर होने पर। फोर्थ है डायबिटिक patient की IVP नहीं करनी चाहिए। फाइव है यूरिया व क्रिएटिनिन की नॉर्मल रेंज से ज़्यादा होने की कंडीशन में IVP नहीं करनी चाहिए। सिक्स है हिपेटोरिनल सिंड्रोम होने पर, यह सिंड्रोम किडनी डिजीज से रिलेटेड होता है। सेवन है मल्टीपल माइलोमा होने पर, माइलोमा कार्सिनोमा से रिलेटेड होता है। एट्थ है थायरोटॉक्सिकोसिस डिजीज होने पर। IVP करने के लिए किन किन इक्विपमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है? एक्सरे यूनिट या मशीन होनी चाहिए।
Non ionic contrast media, abdominal compression band, cannula, syringe व स्प्रिट, इमरजेंसी किट जैसे एविल, एनएस व डेक्सोना। अब contrast media के बारे में जानते हैं। IVP में किस contrast media का यूज किया जाता है? IVP में नॉन आयनिक contrast media का यूज किया जाता है जो लो ऑस्मोलर contrast media होता है, जैसे iohexol. Iohexol iodinated contrast media होता है। IVP में कॉन्ट्रास्ट डोज एडल्ट में 50 एम एल इंजेक्ट किया जाता है। 1 M L पर के जी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग कॉन्ट्रास्ट दिया जाता है। Patient preparation. IVP करने के लिए patient को क्या-क्या प्रिपरेशन करवानी चाहिए? IVP टेस्ट करने से 8 से 12 आवर पहले खाना पीना स्टॉप कर देना चाहिए। ज्वेलरी व कपड़ों को रिमूव करवाकर हॉस्पिटल गाउन को पहनाना चाहिए। इन्वेस्टिगेशन के 2 डे पहले लो रेजिडुअल डाइट लेना चाहिए। यूरिया व क्रिएटिनिन ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट चेक करनी चाहिए। यूरिया की नॉर्मल रेंज 15 से 45 एम जी पर डी एल व क्रिएटिनिन की नॉर्मल रेंज 0.6 से 1.6 एम जी पर डी एल होती है। इससे ज़्यादा रेंज होने पर IVP नहीं करनी चाहिए। एक दिन पहले नाइट में डल्कोलेक्स व फ्लूटोलेक्स की दो दो टैबलेट देनी चाहिए। अब बात करते हैं IVP करने की प्रोसेसिंग की। IVP कैसे की जाती है इसकी फिल्मिंग टाइम के बारे में। IVP करने के लिए patient को एक्सरे टेबल पर सुपाइन पोजीशन में लेटाते हैं। फिर एक एक्सरे के भी लेते हैं जिसे स्काउट फिल्म कहते हैं। ये फिल्म एब्डोमेन में बोवेल या एब्डोमेन प्रिपरेशन देखने के लिए करते हैं। फिर एब्डोमेन पर एब्डोमिनल कंप्रेशन बैंड अप्लाई करते हैं। फिर patient को वेन से कॉन्ट्रास्ट इंजेक्ट किया जाता है। फर्स्ट प्राइमरी फिल्म जिसमें एक्सरे के भी लेते हैं, यह कॉन्ट्रास्ट इंजेक्ट करने से पहले ली जाती है। फिर 5 मिनट फिल्म लेते हैं, यह रीनल एरिया फिल्म होती है। यह फिल्म नेफ्रोग्राम, मेजर व माइनर कैलिक्स व अपर यूरेटर देखने के लिए करते हैं। 15 मिनट फिल्म लेने से पहले एब्डोमिनल कंप्रेशन बैंड को रिलीज करते हैं। 15 मिनट फिल्म मेजर व माइनर कैलिक्स, रीनल पेल्विस व यूरेटर देखने के लिए करते हैं। फिर 30 मिनट फिल्म यूरिनरी सिस्टम की लेते हैं। इसमें वेसिको यूरेट्रिक जंक्शन व लोअर यूरेटर देखने के लिए करते हैं। फिर प्रीवॉइड फिल्म ब्लैडर देखने के लिए लेते हैं। इसमें ब्लैडर कैपेसिटी व ब्लैडर डायवर्टिकुला देखा जाता है। इसमें ब्लैडर में फुल कॉन्ट्रास्ट व यूरिन होता है। लास्ट फिल्म पोस्ट वॉइड फिल्म लेते हैं। यह फिल्म आफ्टर मिचुरेशन मतलब यूरिन करने के बाद पोस्ट वॉइड फिल्म ली जाती है। यह फिल्म ब्लैडर की रेजिडुअल वॉल्यूम देखने के लिए करते हैं। इस पूरे प्रोसीजर का टाइम वन आवर लगता है। अब बात करते हैं IVP होने के बाद क्या-क्या after care की जाती है। पेशेंट के कैनुले को रिमूव कर देना चाहिए। ज़्यादा मात्रा में वाटर व लिक्विड लेना चाहिए, जिससे लगाया गया कॉन्ट्रास्ट जल्दी से बॉडी के बाहर रिमूव हो जाए। हेल्थी फूड्स खाने चाहिए। सो फ्रेंड्स, आज का मेरा video अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब ज़रूर करें व इसके बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आने वाली मेरे नेक्स्ट video का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा।